तो कैसे हो बच्चों, होप आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। तो हम इस वीडियो में जो भी हमारा स्वतंत्रता दिवस है और गणतंत्रता दिवस में झंडा फहराने में क्या अंतर होता है उसके बारे में हम देखने वाले हैं। इससे पहले कि हम वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको ये आज़ादी के अमृत महोत्सव के बारे में कुछ बता दूँ। जैसे कि हमारा आज़ादी का पचहत्तर साल पूरा हो गया है एंड इस वर्ष जो भी हमारा ट्वेंटी टू आ रहा है यह हमारा सेवेंटी सिक्स ईयर्स जो भी है हमारे कंप्लीट हो जाएँगे। तो इसलिए हम आज़ादी का जो भी हम जैसे कोई भी twenty five years fifty years को सेलिब्रेट करते हैं, वैसे ही सेवेंटी फाइव ईयर्स को हम प्लेटिनम जुबली करके ऐसे मनाते हैं। बट हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी ने, इन्होंने कहा है कि हम इस वर्ष का जो भी हमारा अमृत महोत्सव है उसको हम क्या करेंगे, जो हमारा अमृत महोत्सव के तौर पे हम उसको सेलिब्रेट करेंगे। और हर घर तिरंगा अभियान भी चल रहा है तो उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। तो पहले हम इसको देख लें कि हमारा जो भी स्वतंत्रता दिवस है और गणतंत्र दिवस में झंडा फहराने में क्या अंतर है। लेकिन आपको मैं बता दूँ कि हम स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्रता दिवस के बारे में हम फ़र्क नहीं देख रहे हैं, हम उसमें झंडा फहराने के बारे में जो भी अंतर है उसको देखने वाले हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है स्वतंत्रता दिवस जो भी हमारा फिफ्टीन अगस्त 1947 को हमारा जो भी देश था वो आज़ाद हुआ, ब्रिटिश ने हमारे कंट्रीज़ को लीव किया एंड हमें एक सोवरेनिटी मिली ताकि हम जैसे कि अपने डिसीजन है वो खुद ले सकते हैं। तो हमारा जो भी स्वतंत्रता दिवस है इसलिए मनाया जाता है। जो भी गणतंत्र दिवस है वो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जो भी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो भी लागू हुआ हमारे देश पे उसके लिए वो गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। लेकिन जो भी हमारा स्वतंत्र दिवस है, इस गणतंत्र दिवस है, आपने अगर नोट किया होगा तो जो भी झंडा फहराया जाता है, लाल किला हो या राजपथ हो, तो वहाँ पे जो भी झंडा फहराने के जो भी प्रोसेस होते हैं उसमें कुछ डिफरेंस होते हैं। तो जैसे कि हम स्वतंत्रता दिवस की अगर बात करें तो पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर झंडे को नीचे से रस्सी द्वारा खींच के ऊपर ले जाया जाता है, फिर खोला खोल कर फहराया जाता है, जिसे ध्वजारोहण कहा जाता है, क्योंकि यह पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की ऐतिहासिक घटना को सम्मान देने हेतु किया जाता है। जब प्रधानमंत्री जी ने ऐसा किया था, संविधान में इसे अंग्रेजी में फ्लैग होस्टिंग कहा जाता है। तो जैसे कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब भी हमारा जो भी लाल किला था वहाँ पे पहली बार झंडा फहराया गया था, किसके द्वारा फहराया गया था, जो हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे उसके द्वारा, नाम क्या था आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके लिख देंगे। तो जो फर्स्ट टाइम जो भी झंडा फहराया गया था उस टाइम जो झंडे को क्या किया था, रस्सी से खींच के ऊपर ले जाया गया था। जो भी उस टाइम की जो भी हिस्टोरिकल स्पीच है आप लोगों ने देखी होगी, यूट्यूब पे भी अवेलेबल है, हो सके तो मैं लिंक उसको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से वो जाके देख लेना। We the people of India जो भी हमारा प्रेम्बल है उस ठीक वैसा ही कुछ हमारे जो भी प्राइम मिनिस्टर उस टाइम के थे उन्होंने दिया हुआ था स्पीच में, तो उसमें बहुत इंग्लिश में है हालांकि वो, तो आप उसे देख लीजिएगा। लेकिन जो इस गणतंत्र दिवस में क्या है उसमें डिफरेंस है, छब्बीस जनवरी गणतंत्र दिवस के अवसर पर झंडा ऊपर ही बंधा रहता है जिसे खोल कर फहराया जाता है, संविधान में इसे फ्लैग अनफ्लरिंग कहा जाता है। तो जो भी हमारा गणतंत्र दिवस और स्वतंत्र दिवस में ये फ़र्क है, स्वतंत्र दिवस में जो भी झंडा था वो नीचे से ऊपर खींच के ले जाया जाता है, क्योंकि उस टाइम हमारा पहली बार झंडा फहराया गया था, वहाँ से जो भी ब्रिटिश का फ्लैग था उसे नीचे उतार दिया गया था एंड फिर अपना जो झंडा था उसे ऊपर ले गया गया था। लेकिन गणतंत्र दिवस में क्या था, 1950 में हमारा देश आज़ाद तो था बट हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू नहीं हुआ था। लेकिन जब कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ तो एक हमारे लिए हिस्टोरिकल मूवमेंट थी, इसलिए वो झंडे को पहले ही ऊपर बांध दिया गया एंड फिर उसको रस्सी से खींच के उसे अनफ्लर किया गया, मतलब उसे फिर से फहराया गया। तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है इसे उसमें इसके बारे में लिखा हुआ है। तो फिर से अगर हम सेकंड जो भी हमारा डिफरेंस है स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस में, उसके बारे में अगर बात करें तो पंद्रह अगस्त के दिन प्रधानमंत्री जो कि केंद्र के प्रमुख होते हैं वो ध्वजारोहण करते हैं, क्योंकि स्वतंत्रता दिवस के दिन भारत का संविधान लागू नहीं हुआ था और राष्ट्रपति जो कि राष्ट्र के संवैधानिक प्रमुख होते हैं उन्हें पदभार ग्रहण नहीं किया था। इस दिन शाम को राष्ट्रपति अपना संदेश देते हैं। तो आप लोगों को ये बात पता हो या ना हो, मैं आपको बता दूं कि जो भी हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो राष्ट्र के जो भी हेड होते हैं, लेकिन जो प्रेसिडेंट होते हैं ये तो भले ही रैंक सबसे ऊपर हो बट इन्हें एक नॉमिनल हेड भी कहा जाता है, बस ये नाम के होते हैं हेड, बट जो हमारे रियल जो हेड होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। लेकिन जो भी आर्मी इन सब की जो पावर्स होती है वो हमारे जो भी राष्ट्रपति होती है उनके पास होती है। तो स्वतंत्र दिवस पर जो भी हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो ध्वजारोहण करते हैं जो भी हमारा डिसाइडेड प्लेस होता है वहाँ पे। बट जो भी गणतंत्र दिवस की बात की जाए तो गणतंत्र दिवस को तो हमारा संविधान लागू हो चुका था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तब से क्या हुआ था, इस दिन संवैधानिक प्रमुख राष्ट्रपति झंडा फहराते हैं। तो इस दिन जो भी हमारे राष्ट्रपति होते हैं वो हमारा जो भी झंडा जो है फहराते हैं। तो अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, तो अभी हमारा देश का जो राष्ट्रपति है वो कौन है, आपको एक हिंट दे दूँ, वो पहली मतलब जो भी आदिवासी महिला है तो उसका जो भी आप नाम होगा वो कमेंट सेक्शन में डाल देंगे। तो नेक्स्ट हम देखते हैं स्वतंत्रता दिवस पे लाल किले पर ध्वजारोहण किया जाता है। जो भी हमारा लाल किला है जो कि दिल्ली में है, वहाँ पे हम ध्वजारोहण करते हैं एंड वहाँ पे बहुत सारा परेड्स भी होता है। जो भी जो लॉन्ग वे होता है वहाँ पे जो भी हमारे तीनों मिलिट्री है, Indian navy and air force, तो ये सारे वहाँ पे परफॉर्म करते हैं। जो भी हमारा गणतंत्र दिवस होता है यहाँ उस दिन राजपथ पर झंडा फहराया जाता है। जो भी हमारे प्रेसिडेंट होते हैं वो राजपथ पर झंडा फहराते हैं। तो होप आपको ये जो डिफरेंसेस है गणतंत्र दिवस और स्वतंत्र दिवस में झंडा फहराने की, वो आपको क्लियर हो गई होगी। तो अगर मैं आपको बताऊं कि पंद्रह अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी टू को हमारा हर घर तिरंगा अभियान चल रहा है, तो उसमें आप जो भी फ्लैग अनफ्लर करेंगे तो वहाँ पे आप उसकी पिक्चर लेकर मुझे इंस्टाग्राम पे टैग कर सकते हैं, at the rate SAMEER SHRINATH मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है। तो आप सभी को जय हिंद, अच्छे से सेलिब्रेट कीजिए एंड होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक जरूर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and bye bye.